दोस्तों, कभी भी हमारा चटपटा खाने का मन होता है तो हमें सीधा मार्केट जाने का मन करता है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही टेस्टी सी मार्केट से भी बढ़िया सा chilli potato की रेसिपी, जिसको आप घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और और पूरी फैमिली के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम अपनी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने यहाँ पे ले लिए हैं पाँच से छः कच्चे आलू और जिनको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और यहाँ पे देखिए छील लिया है। छीलने के बाद एक बार फिर से वॉश किया है। तो अब हम इनके जो फ्रेंच फ्राइज होते हैं ना, उस टाइप से हम इनको काट लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं इस तरीके से पहले पीसेस में कट कर रही हूँ। देखिए इस तरीके से पतले पतले, और उसके पास हम ये फ्रेंच फ्राइज कट कर लेंगे। बहुत ही आसानी से हो जाते हैं और बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो देखिए आप यहाँ पे आलू जो है ना, आप चारों तरफ से थोड़ा थोड़ा निकाल के और बीच का भी ले सकते हैं, पर पर मैं यहाँ पे ना पूरा आलू यूज़ कर रही हूँ। तो देखिए मैंने इस तरीके से सारे फ्रेंच फ्राइज को कट कर लिया है लंबे लंबे टुकड़ों में। आप देख सकते हो ना ही ज़्यादा ये मोटे और ना ही ज़्यादा पतले हैं। तो अब मैंने एक बाउल में ले लिया है पानी और इसमें देखिए कितना सारा स्टार्च होता है ना, तो इसलिए हमें इसको पाँच से छः पानी में अच्छे तरीके से वॉश करना है, जिससे इसका जो स्टार्च होता है ना, आटा जैसा निकलता है, वो सारा निकल जाना चाहिए। तो अब मैंने यहाँ पे ले लिया है एक किचन टॉवल और उसके बाद हमने जो फ्रेंच फ्राइज थे ना, एक डलिया में निकाल दिए थे, जो कि इसका सारा पानी निकल गया था। उसके बाद हम इसको अच्छी तरीके से सुखाएँगे। तो सुखाने के लिए मैंने यहाँ पे टॉवल पे डाल के और अच्छी तरीके से पोंछ दिया है। तो आप देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, ये अच्छे से ड्राई हो चुके हैं। मैंने सारे यहाँ पे ड्राई कर लिए हैं। अब चलिए आगे की प्रोसेस कर लेते हैं। तो अब हमें यहाँ पे लेना है अरारोट। तो यहाँ पे आप लोग कॉर्नफ्लोर भी इसको बोलते हैं कुछ लोग। तो देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पे लेना है। तीन से चार चम्मच मैंने यूज़ कर लिया है। उसी के साथ में हम बिल्कुल मार्केट जैसा बना रहे हैं, तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा फूड कलर लिया है। आप चाहें तो ऐसे भी बना सकते हैं बिना फूड कलर के। तो अब हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे मिक्स करते टाइम एक चीज़ का ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ना ही आपको पानी का यूज़ करना है और इसको बहुत ही हल्के हाथों से मिक्स करना है, नहीं तो क्या होगा, ये फ्रेंच फ्राइज है ना टूट जाते हैं। और चलिए इसी तरीके से हम थोड़ा सा इसको टॉस कर लेंगे इस तरीके से। और उसके बाद मुझे यहाँ पे कम लग रहा है तो अरारोट मैं थोड़ा सा और यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे मुझे चार से पाँच चम्मच अरारोट लगा है और आप भी जितने आलू ले रहे हैं उस हिसाब से आप देख लीजिए अच्छे से इसकी कोटिंग हो जाए। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारे जो फ्रेंच फ्राइज थे इनको अच्छे तरीके से कोट कर लिया है। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था और ये देखिए अच्छे से गर्म हो चुका है। तो अब हमने जो फ्रेंच फ्राइज बनाए थे ना उनको इसमें डाल देंगे एक एक करके। तो चलिए इसमें डाल देते हैं। और फ्रेंड्स आपको याद दिला दूं, आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।
और देखिए मैंने यहाँ पे डाल दिया है और इसको पहले मैं बिल्कुल भी टच नहीं करना है। जब ये हल्के से क्रिस्पी जैसे होने लगेंगे ना, तब हमें इसको चलाना है। तो देखिए कितना बढ़िया सा कलर आया है, बिल्कुल मार्केट जैसे लग रहे हैं ना। और इसको हमें ऐसे चलाते हुए ना, ये जब ये सॉफ्ट हो जाएँगे ना, अंदर पक जाएँगे तो मैं आपको दिखाती हूँ तोड़ के। ये ऊपर से क्रिस्पी है और अंदर बिल्कुल सॉफ्ट है। तो देखिए कितना बढ़िया से ये अच्छे से पक गए हैं। तो चलिए अब हम इनको निकाल लेंगे। और इसको ना हमें बहुत ही ज़्यादा अभी नहीं पकाना है क्योंकि बाद में ना हम एक बार इसको फिर से फ्राई करेंगे। क्योंकि जब दो बार फ्राई करते हैं ना तो इसका जो फ्रेंच फ्राइज होते हैं ना हमारे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी रहते हैं। आपने देखा मार्केट में जब जाते हैं ना तो वो फटाफट से डालते हैं और फ्राई करके और बना के दे देते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे निकाल लिया है और अब मैंने यहाँ पे ले लिया है कढ़ाई में लगभग एक बड़ा चम्मच ऑयल और उसके साथ मैंने यहाँ पे डाला है लहसुन और अदरक को बारीक बारीक कट कर लिया था और उसको मैंने यहाँ पे डाल दिया है और इसको थोड़ा सा हम भून लेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा हमें नहीं भूनना है, बस थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए हल्का सा। तो बस इसको भूनने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो देखिए मैंने प्याज को बड़े बड़े टुकड़ों में काटा है। आप भी इसी तरीके से काटिए, जब भी हम chilli potato बनाते हैं ना तो इसमें लंबे लंबे टुकड़ों में ही प्याज को यूज़ करते हैं, जिससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो चलिए अब हम प्याज को भी भून लेंगे। तो आप देख सकते हो यहाँ पे प्याज को मैंने डाल के भूना है, बहुत ही ज़्यादा इसका कलर चेंज नहीं कर किया है। बस इसका जो कच्चापन है ना, वो निकल जाए, क्योंकि हमें सब्जियों को क्रंची रखना है। और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक शिमला मिर्च, इसको मैंने लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है। और उसी के साथ में हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी पत्ता गोभी। इसको भी मैंने लंबे लंबे टुकड़ों में काटा है, जिससे हमारी जब फ्रेंच फ्राइज मुँह में आएँगे ना तो ये सब्ज़ियाँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। तो चलिए अब हम इनको थोड़ा सा भून लेंगे चलाते हुए और इनको हमें पूरी तरीके से बिल्कुल भी नहीं पकाना है, बस हमें थोड़ा इसको हल्का सा पकाना है। इनका जो क्रंच होता है ना वो नहीं जाना चाहिए, तो बिल्कुल अच्छी तरीके से हमें नहीं पकाना है। तो चलिए ये थोड़े से सॉफ्ट हो चुके हैं, तो अब हम इसमें थोड़ी सी सॉसेस डाल देंगे। यहाँ पे ले लिया मैंने डेढ़ चम्मच सोया सॉस और डेढ़ चम्मच यहाँ पे लिया है चिली सॉस और उसके बाद यहाँ पे लिया है डेढ़ चम्मच टोमेटो केचप। तो यहाँ पे मैंने सेम क्वांटिटी ली है। उसके बाद मैंने यहाँ पे डाला है लहसुन और लाल मिर्च की जो चटनी होती है ना वो होममेड है। और आप इसकी जगह पे पिज़्ज़ा सॉस या फिर शेजवान सॉस का भी यूज़ कर सकते हैं। इससे क्या होता है ना, हमारी जो chilli potato होती है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होती है और चटपटी सी बनती है। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारी चीज़ों को डालने के बाद में डाला है नमक। तो नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग रखिए, जैसा भी आप खाते हैं कम ज़्यादा। और इसको डालने के बाद हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और बिल्कुल थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो इसको हम पानी को डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे और हल्का सा इसको हम उबाल लेंगे।
तो देखिए यहाँ पे पानी को मैंने मिक्स कर दिया है और इसके बाद हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हल्का सा इसमें उबाल आ चुका है। तो अब मैंने यहाँ पे लिया है एक खाली कटोरी और इसमें हम ऐड करेंगे दो चम्मच अरारोट, यानी कि कॉर्नफ्लोर। तो दो चम्मच मैंने यहाँ पे यूज़ किया, बहुत ही ज़्यादा नहीं यूज़ करना है और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बिल्कुल इसका पतला सा घोल बना लेना है, जिसे स्लरी भी बोलते हैं। तो बिल्कुल पतला सा रखना है, यहाँ पे ध्यान रखना है, गाढ़ा नहीं रखना है। देखिए बिल्कुल पानी की तरह है ये। तो चलिए अब हमने जो सब्जियाँ कुक होने के लिए रखी थी ना, तो ये भी अच्छी अच्छी तरीके से ना सॉफ्ट होगी। इसमें हम डाल देंगे अपना जो अरारोट है और इससे बहुत ही जल्दी जो हमारी सब्जियाँ ना गाढ़ी हो जाएँगी, इसमें थिकनेस बहुत ही अच्छी आ जाती है इससे। तो चलिए इसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हो कितना गाढ़ा होने लग गया है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो इसको हम कर देंगे थोड़ा सा साइड में। और अब हमने जो फ्रेंच फ्राइज बना के रखे थे ना, ये हमारे तैयार होगी, हल्की सी और पका लेंगे इसको। तो तेल को बहुत ही अच्छी तरीके से इसको गर्म करना है। उसके बाद हम अपने फ्रेंच फ्राइज को एक बार डाल देंगे। इससे हमारे जो फ्रेंच फ्राइज है ना, बिल्कुल मार्केट स्टाइल में हो जाएँगे, एकदम क्रिस्पी कुरकुरे करारे से। तो देखिए कितने बढ़िया से लग रहे हैं ना, और इसी तरीके से हम चलाते हुए ना इनको अच्छी तरीके से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि हाई फ्लेम पर हम इसको फ्राई कर रहे हैं। बस तीन से चार मिनट लगेंगे और अच्छी तरीके से ये फ्राई हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देखिए, मैंने यहाँ पे फ्राई कर लिया है। और अब हमने जो सब्जियाँ पकने के लिए रखी थी ना, वो भी अच्छे से तैयार हैं। और अब हमने जो फ्रेंच फ्राइज फ्राई करके रखे उनको हम इसमें डाल देंगे और अच्छे तरीके से फ्रेंड्स मिक्स कर देंगे। तो इस तरीके से जब आप घर पे बनाएँगे ना, तो बच्चे कभी भी मार्केट से मंगाने की डिमांड नहीं करेंगे। हमेशा आप घर पे बना के खिलाइए और टेस्ट के साथ साथ ना ये हेल्दी भी होते हैं, क्योंकि आपने इसमें सब्जियाँ ऐड की हैं और उसके बाद में ये घर पे बनाया है और बाहर की चीज़ें तो वैसे भी हार्मफुल होती हैं बच्चों के लिए। तो चलिए अब हमने इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया है। उसके बाद मैंने इस पर डाली है थोड़ी सी धनिया की पत्ती। आपके पास स्प्रिंग ऑनियन है, यानी कि हरा प्याज, तो उसको भी आप डाल सकते हो। तो लीजिए हमारे गर्मा गर्म फ्रेंच फ्राइज बिल्कुल मार्केट से भी बढ़िया से बनके हो गए हैं तैयार। और आप भी इसी तरीके से घर पे बना सकते हैं। बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएँगे, बच्चे हों या बड़े, सभी लोग बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा गार्निशिंग के लिए डाल दिया है सफ़ेद तिल और थोड़ी सी हरी धनिया की पत्ती। और इसी तरीके से आप भी बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। और रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care. Thanks for watching.